हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे यूटूब चैनल में जिसका नाह हमें यूपी बालो की स्टडी दोस्तों आज मैं आप लोग लिए वीडियो बनागर गिलाया हूँ इसमें आपको हुमन डाइट्स के कुछ कोश्चन इंपोर्टन लेके आया हूँ मैं जो आपके एक्जाम में यूमन डाइट्स के बारवर पूछे जाते हैं और आपके एक्जाम में आपको एक्जाम क्लियर करने में यह बहुत ही सहायक सावित होंगे दोस्तों यह वीडियो बुंदेलखंड यूदियो जहां सी के छात्रों के लिए इस पेसल बनाई गई है ये सभी छात्तों क्लिए है वैसे आप कोई भी एक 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 एक्जाम अगर आपका human rights का है कहीं पर भी किसी भी college का है किसी भी university का है तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं और अपना एक्जाम को असानी से clear कर सकते हैं निकाल सकते हैं इस वीडियो में मैंने वे question ले के आया होगा इसको सुरू करते हैं यहीं से बिना देरी किये हुए तो इन में से कौन सा मानवाथिकार की त्रतीपीडी से संबंध है तो दोस्तों इसका आंसर आपका देख रहे हैं तो दोस्तो है उनिस सो छ्यालिस में OHThank sד cracking कर दो सिन दोस्तों राष्ट्री मानवा दिकार आयोग जो कि दोस्तों इन में से आप संदिये हुए यापको सही आंसर पिक करना का है तो दोस्तों यहां इसका सही आंश रहे का सब्सक्राइब अग्ले कोश्चन में कि अनवा दिकार संफचन एक्ट कि धारा में मानवा दिकार लूट करrimination है तो इसका आनसर जो है वो तीच थाला थीज के अंतर्गत यह आता है तो चलो यह अग्ले कोश्चन में चलते हैं दोस्तों कि दोस्तों यह वीडियो मैंने आप लोग के लिए एक्ष्ट्रा बनाई है इसके पहले मैं एक वीडियो की और बना चुका हूं जिसमें मैं प्रिविएस यह के कुछ कोश्चन लेकर आया था जो भी वह भी वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपक सब्करिद्ध है क्लिक करके देख सकते हैं जमित्र समफ के अधिकारं को भारती समय के और Нав्य इसका आंसर जो है वो चौदा हैगा चौदा अनुच्छेद यानि की आर्टिकल नंबर चौदा में इसको सामिल किया गया चलिए अगले कोश्चन में चलते हैं बिन देरी के वे मैं आपका समय की कीमती है सब का भारती संविदान के किस किस अनुच्छेद में वन सुरच्छा को सुनिच्चित किया गया है तो दोस्तों इसका आंसर जो है अलतालिस ए हैगा अलतालिस मर्थ कर दिएगा अलतालिस ए हैगा नुच्छे दियाने की आर्टिकल नंबर अलतालिस ए दोस्तों यह जो कोश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट है अगर आप लोग एक्जाम दे कि मानवा दिकार की आधुनिक आउधानना विक्सित हुई दोस्तों कब हुई थी यह दुति विश्व युद्ध के बाद हुई थी ठीक है तो दोस्तों आपको याद रखना चलिए अगले कोश्चन में चलते हैं भारती यह संविधान के किस अनुछेद में छुआ छूत सम् सत्रा आर्टिकल सत्रा के अंतरगत चुआ चूत को सम्मिलत किया तो चलिए अगले कोश्चन में चलते हैं मानवा दिकार संरच्छन अधिनियम 1993 किस वर्स संसोधित किया गया तो दोस्तों यह इसका आंसर जो है वो दोजाच्छ हैगा यानि इभी आंसर हैगा इसका दोजा प्रवा भी हुआ था ठीक है तो चलिए अगले कोश्चन में चलते हैं नागरिक वा राजनेतिक अधिकारों की अंतर राष्ट्री प्रसंविदा किस वर्स अंगी करत की गई अंगी करत का मतलब दोस्तों अडॉप्ट होता है यानिक अडॉप्ट की गई तो इसका सही जो अंसर है वह निस सो चाट हैगा उनिस चाट में अंगी करत की गई थी आनिक अडॉप्ट किया गया था इसको चलिए आगे चलते हैं यूएन चाटर में कितने अनुश्य हैं तो दोस्तों इसका जो सही आंसार है यानि की यूनाइटेट नेसन से बात कर रहा है उनाटेटलेर नेशन में कितने अनुश्य हैं तो इसमें 1130 नestone तो इसका यह जोन नहिंचे था है तो इसका जो सही आंसर है वो लंदन हैगा UK में तो इसका जो सही आंसर है वो लंदन है ठीक है दोस्तों तो यह आपको याद रखना है चलिए अगले कोश्चन में चलते हैं यूनाइटेट नेशन्स हाई कमिशन फॉर हुमन राइट तो इसका करयाल कहां इस्तित है तो इसका जो सही आंसर वो जेनेवा है जेनेवा में इसका करयाल है चलिए आगे चलते हैं अगले कोश्चन की और अगला कोश्चन है इंटरनेशनल किमिनल कोट कहां इस्तित है तो इ तो यह आपका अगले कोश्चन की और हम लोग चलते हैं अधिक्तम व्यक्तियों की अधिक्तम भलाई वानुवा दिकार के निम्म लिकित सिद्धानतों में किसकी अधार भूत सुकती है तो दोस्तों कोश्चन है इसका और इसका जो आंसर है आप लोग देख सकते हैं उप्यो अधिक्तम नके आवक में धर में USत अंसधन द्वारा प्रतुद किया गया गया थि दोस्तों जो फिल्य कोश्चन चलते हैं मौलिक करता बेनिम लिखित में समाविष्ट है किसमें समाविष्ट है दोस्तों आपको यह देखना और बताना तो इसका जो आंसर हैगा वह अनुच्छेद आपको याद रखना चलिए अगले कोश्चन क्यों चलते हैं बिना देरी कि अगला कोश्चन है सिच्छा का अधिकार किस अनुच्छेद के अंतरगत प्रित्या भूत है तो दोस्तों जो सिच्छा का अधिकार हो तो आप लोगों पता ही होगा राइट टू एजुकेशन जहा अगला कोश्चन है अंतराष्ट्री अपराधिक न्यायलाई पुंड़ा वलोकन सम्मेलन 2010 कहां पर आयुजित किया गया था तो दोस्तों इसका जो सही आंसर वो कंपाला है कंपाला में जाए आयुजित किया गया था 2010 का सम्मेल तो चलिए अगले कोश्चन में चलते हैं संविधान के की नीच नीचे दी गई अनुसूचियों में से कौन सी मानने भासाओं से संबंदित है तो आपको यह बताना है इसका जो आंसर यह हैगा अनुसूची आठ है यह इसका सही आंसर है तो दोस्तों चलिए अगली कोश्चन में चलते हैं मानवा दिकारों की सार्व भॉमिक घोशला को कब अपनाया गया था वैसे आप लोग को दोस्तों यह इसका अंसर पता होगा वैसे सभी को पता होगा इसका जैसा कि आप देख सकते हैं बी आंसर इसका सही आंसर हैगा यानि कि दिसंबर 10-10 दिसंबर 1948 इसका सही आंसर हैगा चलिए अगले कोश्चन जो चलते हैं अगला है तीसरी पीड़ी के मानवा दिकारों की आउधाना का उपयोग सरुपितम किस ने किया तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो डी है गा कारल वासाक ने इसका सरुपितम उपयोग किया था ठीक है अगला कोश्चन हैगा हेल सिंग की घोशना पत्र 1964 का सरा सरोकार निम्लिकित के साथ है यानि किसके साथ है तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो बी आप्सन सही है मानवी प्रियोग के साथ ठीक है तो चलिए इसको आप याद रखिएगा और अगले कुश्चन गयों चलते हैं कि अगला है मौलqui अधिकारो के किस वर्ग में आइस्परसित्याया अन्मूलण समवेस्ट है तो दोस्तों इसका जो जो सही आंसर भी है समांता का इसका सही आंसर रहेगा चलिए कोश्चन क्यों चलते हैं को कि अगळा your आपका भारत में मानौवादिकाल संरच्छन अदिनियम कि सबार्व बना था दोस्तों यह बहुत है एपको याद रखना इसका जो जो बना था यह in 1993 मay यह बना था तो यह आपको याद रखना है इन्पॉट्न को पर अगला कोश्चन है कौन सी विशिष्ट एजेंसी सिच्छ एवं संस्क्रति के माध्यम से सांती और सुरच्छा के लिए कारे करती है तो आपको यह भी याद रखना है यह इसका सही आंसर है जैसे याद देख सकते हैं ऑप्सन नंबर भी इस दराइट आंसर के लिए अगले को अधीनता और सुरच्छा का अधिकार तो दोस्तों इसका जो शही आंसर है वो डी आंसर है आटिकल नंबर तीन यानि का छेत तीन इसका सही आंसर है चलिए अगले कोश्चन क्यों चलते हैं अगला है मानवा धिकारों का क्रांतिक सिद्धान्त निम्निखित में से किसी ने कि अगले कोचन के रूप में समानता को इतिहास में सर्व प्रतम किसे प्रतित किया था तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो इसका आंसर है बी रोमन और जो कि इस वीडियो का आखरी कोश्चन था जो आप लोग देख रहे थे तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसी लगी कमेंट करके मुझे बताइए और अगर आपको वीडियो यह पसंद आई हो तो इसको लाइक कीजिए और अपने दोस्तों साथ भी सेयर कीजिए त जो सभी छात्रों को देना होता है वो चाहे किसी भी उनिवर्स्टी के क्यों नहूं तो दोस्तों यह वीडियो आप लोग के बहुत ही उपयोग में आएगी और इसके द्वारा आपके काफी हद तक कोश्चन जो आप एक्जाम में आपको देखने को मिल जाएंगे इस वीडियो को उनके साथ सेयर कीजिए कि ताकि उनका भी एक्जाम निकल सके और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो और आप आगे और देखना चाहते हो तो इस मेरे यूट्यूब चैनल यूट्पी वालों की स्टड़ी को सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब करने के आपको एक बल आइकाउन को निसान दिखाई देगा यानि के घंटी के निसान उस पर भी किलिक कीजिए का ताकि आपको मेरी आने वाली नई वीडियो की जानकारी यानि की नौटिपिकेशन सबसे पहले मिल सके और आप मेरी नई वीडियो को लगातार देख सकें कि दोस्तों जाते आदे मैं आपको एक बात और बता दूँ कि अभी आपको वीडियो के लाउस्ट में कुछ वीडियो दिखाई देएंगी ओपन स्क्रियन स्क्रीन में वीडियो ओपन दिखाई देएंगी तो जो कि एक मानुवा दिकार से भी संबंदित होंगी जो मैंने के पहले मतलब यानि की वीडियो मैंने पहले बना के अपलोड कर चुका हूं उसको मैंने आप स्क्रीन के एंड में लगाया हुआ है कि ताकि आप लोग इसमें डाइट किलिक करके उसको देख सकते हैं और बीच में मेरे मेरे चैनल का लोगों ठिकाई देगा जाने कि मेरे चैनल कर दिसमें नाम लिखा होगा यूपी वालोग श्टडी अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो उस लोगों में क्लिक करके डिरेक्ट मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं सब्सक्राइब करने झाल झाल